वीडियो नहीं बनाइए, बोले ना।
भागलपुर की तिलका मांझी स्थित हीलिंग टच मेडिका हॉस्पिटल में कोलकाता से इलाज करने आए डॉक्टर हीलिंग टच हॉस्पिटल के सामने ही घंटों जमकर हंगामा करते दिखे। वहीं इस हंगामा के दौरान सड़क पर जाम लग गया। तिलका मांझी स्थित मेडिका हीलिंग टच हॉस्पिटल में इस चिकित्सक ने आज कई रोगियों का उपचार भी किया था। हंगामा कर रहे डॉक्टर को मेडिका हीलिंग टच हॉस्पिटल के कर्मचारियों के द्वारा पकड़कर अस्पताल के अंदर ले जाया गया। बताया जा रहा है कि डॉक्टर की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है, जिस कारण वो सड़क पर निकलकर चिल्लाने लगे। इसके बाद वहां लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई। इसको देखते हुए अस्पताल के कर्मचारियों के द्वारा उन्हें अस्पताल के अंदर ले जाया गया। वहीं अस्पताल प्रबंधन कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। वहीं इस दौरान मीडिया कर्मियों को अस्पताल के कर्मचारियों के द्वारा वीडियो बनाने से भी रोका गया। वहीं अब सवाल खड़े हो रहे हैं कि जब डॉक्टर की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है तो ऐसे डॉक्टर का इलाज नहीं कर उन्हें मरीजों के इलाज के लिए अस्पताल प्रबंधन ने कैसे रखा है। वहीं हीलिंग टच मेडिका के चिकित्सक ने कहा कि कोलकाता से आए डॉक्टर की धड़कन अचानक तेज हो गई और वो बौखलाने लगे। हम लोगों को सूचना मिलने से पहले वो सड़क पर जा चुके थे, तब हम लोगों ने जाकर उन्हें वापस अपने क्लिनिक लाया और उन्हें उचित उपचार के लिए चिकित्सा प्रारंभ कर दी गई है।
क्या मामला था सर, थोड़ा बताइए तो।
सर एक्चुअली क्या हुआ कि अभी तक तो सब कुछ ठीक ही था हमारे हॉस्पिटल में। अचानक से थोड़ा उनका जो स्ट्रोक जैसा एक सिम्टम अचानक से हुआ, पेशेंट वो खुद एक थोड़ा एग्रेसिव हो गए। ऐसा जनरली होता है, स्ट्रोक पेशेंट्स में हो जाता है, जैसा सडनली एग्रेशन होता है, एग्रेशन के बाद ऐसा सिम्टम्स वैसा शो करते हैं। एंड he got aggressive और हमने उनको फिर अभी मैनेज किया, अभी उनको दवाइयाँ दी हैं, अभी सब कुछ सिचुएशन अंडर कंट्रोल है और अभी हम लोग उनको हायर ट्रीटमेंट के लिए भी हम लोग कोलकाता ट्रांसफ़र कर रहे हैं। सर ड्रामा तो वो नहीं बोल सकते किसी का सर, मतलब मेंटल इलनेस फिजिकल इलनेस को सर ड्रामा नहीं बोला जा सकता है। ड्रामा बोलना सर वो अच्छी बात नहीं है किसी के फिजिकल इलनेस को लेकर। अगर कोई नॉर्मल पेशेंट भी हमारे पास आते हैं तो मतलब उसके लिए भी तो ड्रामा वर्ड नहीं यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, वो बीइंग ए डॉक्टर वो हो सकते हैं, बट उसके बाद बावजूद भी वो बहुत ही नॉर्मल एक जो सडनली जो एक स्ट्रोक में जो होता है एग्रेशन बिहेवियर, वही एग्रेशन बिहेवियर ही था। और अभी सिचुएशन अंडर कंट्रोल है और हम लोग उनको हायर ट्रीटमेंट के लिए अभी हमारे जो वहाँ पे क्रिटिकल केयर इंचार्ज जो हैं डॉक्टर तन्वी, उनके साथ भी मेरी बात हुई है और हम लोग उनको MRI brain stroke protocol के लिए वहाँ पे कोलकाता ट्रांसफ़र कर रहे हैं।
बार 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 घर जाने की बात कर रहे थे वो।
घर नहीं, वो चीज़ तो सर मुझे नहीं पता। मैं उस सिचुएशन में सर, मैं उस प्रेजेंट सिचुएशन में मैं नहीं था।
नहीं, वहाँ बाहर में वो बोल रहे थे।
আমি ঘর যাবো, আমি ঘর যাবো।
आज कुछ मरीजों का भी वो इलाज किए थे क्या?
अच्छा, मरीजों का इलाज तो डेफिनेटली उसके जस्ट कुछ दिन पहले ही मतलब उन्होंने इलाज किया था।
जैसे अभी एक मरीज जो जिनकी मौत हुई है, कुछ लोग बोल रहे थे उसी डॉक्टर के द्वारा उनका इलाज।
हाँ हाँ, नहीं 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 नहीं, ये टोटली मैं इन सारे चीज़ों से मैं डिनाई करता हूँ।
नहीं, अभी हम लोग को
यहाँ पर क्रिटिकल केयर इंचार्ज मेडिका का मैं ही हूँ, मैं डॉक्टर रॉबिन्सन मैं ही हूँ। इन सब चीज़ों से किसी की कोई बातें बहुत सारी होंगी, बट सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर मैं बोलता हूँ कि मैंने ही किया है सारा कुछ। पेशेंट का, इवन पेशेंट रिलेटिव से आप बुलाकर बात करेंगे तो वो लोग आपको बताएंगे कि मैंने सारा कुछ आज से नहीं, ड्यूरिंग the admission से लेकर अभी तक पेशेंट पार्टी के साथ सारा कुछ कॉपरेट करते हुए सब सारा बिहेवियर वैसा ही था। और फिर patient party was very much understandable, वो उनके पास थोड़ा फिनेंशियल इशूज़ रहा था जिस वजह से थोड़ा एक लेट डिसीजन हुआ। और ये चीज़ तो खैर लाइफ और ये तो खैर तो भगवान का ये चीज़ है।
सर आप अपना परिचय।
मैं डॉक्टर रॉबिन्सन, नाम तो मुझे नहीं पता, शायद शांतनु पॉल, शांतनु घोष या ऐसे कुछ नाम है उनका।
डॉक्टर का नाम क्या है? 13 तारीख को उन्हीं का शिविर लगना था क्या?
नहीं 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 नहीं, 13 तारीख को जो शिविर लगना है वो हमारे क्रिटिकल के, वो हमारे जो है चाइल्ड हार्ट स्पेशलिस्ट आ रहे हैं, उनका शिविर लगना है।
वो कोई आप अपना परिचय बता दीजिए।
मैं डॉक्टर रॉबिन्सन।
बिहार सरकार के द्वारा जातिगत जनगणना सार्वजनिक किए जाने के बाद लगातार एक और जहां विपक्षी पार्टियां सरकार पर सवाल खड़े कर रही हैं और इसे फर्जी करार दे रही है, वहीं दूसरी ओर बिहार अति पिछड़ा आयोग के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर डॉक्टर रतन मंडल ने भी जातिगत जनगणना को बिहार सरकार के द्वारा राजनीतिक फायदे के लिए उठाया गया कदम बताया है। रतन मंडल यहीं नहीं रुके, उन्होंने कहा कि बिहार सरकार अपने राजनीतिक फायदे के लिए बिहार में जाति विद्वेष फैला रही है। अति पिछड़ा आयोग के पूर्व अध्यक्ष ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने फायदे के लिए कुछ भी कर सकते हैं। वहीं प्रोफेसर रतन मंडल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जमकर सराहना करते हुए कहा कि भारत को विकासशील राष्ट्र बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फिर से प्रधानमंत्री बनना होगा। देखिए और क्या कह रहे हैं बिहार के अति पिछड़ा आयोग के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर रतन मंडल।
कि ये जो बिहार सरकार ने जाति जनगणना किया, ये जाति जनगणना नहीं कि बल्कि राजनीतिक जनगणना है, और जाति जनगणना के साथ इसने राजनीतिकरण कर दिया है। और ये टीचर लोगों को पैसा भी खर्चा का जो पूर्ण रूप में जो जनगणना का स्वरूप होना चाहिए, जो उसका होना चाहिए तरीका, वो नहीं किया। कहीं कहीं करके बस जो डाटा आया उस डाटा को अपने गणित के हिसाब से उसने इसको इंट्रोड्यूस कर दिया, और जो उसके बेनिफिट के लिए। आज देखिए, अति पिछड़ा के पहले कहता था ये है, आज अति पिछड़ा 36% है, उसमें मुस्लिम की आबादी को भी ले लिया है। जब मुस्लिम 17% है तो फिर उसको इंक्लूड करने की क्या जरूरत है? ये जनगणना पूर्णतः फॉल्स है। ये अब राजनीतिकरण जनगणना, ये अपने ढंग से आप डाटा बेस करके अपना इंट्रोड्यूस कर दिया है। आप जादवे में देखिए, जादवे में 25 हो जाता है, लेकिन 25 जात को एक ज़्यादा बना के 12-14 पॉइंट समथिंग बना दिया।
इसी टाइप से क्या हमारे जात का कम से कम होना चाहिए 20 लाख 22 लाख होना चाहिए, काहे कि हम 7 पार्लियामेंट में हैं और 7 पार्लियामेंट मजबूती से हैं। इसके बाद भी आप 6 लाख 6 लाख 5 8 कुछ बताया है, तो ये जनगणना नहीं है। और ये जनगणना, और कभी हम लोगों को निषाद से जोड़ देता है, कभी हमको धानुक से जोड़ देता है, जबकि हमारा सेल्फ स्टेटस है, सेल्फ अपनी पहचान है और हम इससे असहमत हैं। ये जनगणना नहीं है, ये जनगणना करा के केवल बिहार के जनता को मूर्ख बनाया है। और ये जनगणना को बिहार सरकार को भी राइट नहीं है जनगणना, जबकि 14 से जनगणना बन तैयार है, अभी आप आधिकारिक रिपोर्ट नहीं हुआ। इसके बाद 550 करोड़ रुपया इसने जनगणना के पीछे इतना टीचर के नाम पर इतना किया, और जो आज समाज में जो उन्माद पैदा कर दे, समाज में जो डिफरेंस पैदा कर दे, इसका ये कारण है। आज समाज कितना अस्थिर था, कोई टेंशन नहीं था,
क्या लगता है आपकी जाति के आंकड़े को कम दिखाया गया है?
बहुत कम दिखा है। 7-8 लाख तो हम वोटर हैं, और मान लीजिए 7-8 लाख वोटर हैं, अगर जनसंख्या के हिसाब से 3-4 भी देंगे, 7 या 21 लाख हमको कम से कम होना चाहिए हमारा जनसंख्या। आप देखिए नहीं, कटिहार, पूर्णिया, सहरसा, मधेपुरा, भागलपुर, मुंगेर, बांका, इतना जिला में हम लोग पूरा खगड़िया तगड़िया समुच्चय में हम जिला में हम डोमिनेट करते हैं। 4 लाख 3.5 4.5 लाख तो जनसंख्या वोटर्स मेरा भागलपुर है। आप सोच सकते हैं, पूर्णिया है, मधेपुरा है, लेकिन हाँ ये जनगणना नहीं है, यह केवल दिखावा है और इसके पीछे उसकी अपना मानसा है, राजनीतिकरण किया है।
बरगलाने का काम
और ये बैठ के डाटा को इंट्रोड्यूस करके जल्दीबाजी 2 अक्टूबर को उसने कर दिया, यह कुछ नहीं है। और इसने जाति में, समाज में, वर्ग में एक डिफरेंस पैदा कर दिया, कंफ्लिक्ट पैदा करके समाज में उन्माद पैदा किया।
कौन किया? कौन किया?
ये नीतीश कुमार क्या है, ये सरकार महागठबंधन क्या है,
आपकी जाति का आंकड़ा कम दिखाया गया, कितना कम दिखाया गया है और क्यों?
हमको लगता है 1/3 दिखाया गया है। हाँ,
क्यों, इसके पीछे क्या हो सकता
इसके पीछे देखिए, वह समुच्चा अति पिछड़ा को बिहार में सबको कम कम करके दिखाया है, चूंकि ये अपने अधिकार की डिमांड राजनीतिक में नहीं कर सका है, कर सके, इसलिए इसने इसको और आप नीचे करके दिखाया है कि ताकि अगर जनसंख्या इसकी ज़्यादा होगा तो इसकी भागीदारी भी ज़्यादा होगा, इसकी डिमांड भी ज़्यादा हो जाए, फिर हमको मुश्किल हो जाएगा।
है? हाँ, तो आपकी जाति के जहाँ लोग हैं वहाँ पर जनगणना हुई है या नहीं हुई?
बस एक बार कभी हो चुका है, आया रास्ते रास्ते क्या तो आदमी है, फिर सेकंड बार कहीं आया ही नहीं है। ये माने कुछ नहीं है। ये जनगणना केवल एक फर्जी नहीं होता है, फर्जी है। और जनगणना केवल ये कोरम पूरा पूरा किया, हकीकत नहीं किया। और हकीकत किया वो बैठ के टेबल पर परसेंटेज निकाल के जाति के आधार पर उसको जो फिट हुआ, जो लगा कि हमारे सरकार के लिए फ्यूचर पार्लियामेंट या विधानसभा के लिए ये अच्छा हो सकता है, उसी टाइप से उसने अंकगणित, ये जुदाई अंकगणित को बनाया ताकि मेरा राजनीतिक अच्छा बना रहे।
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सीपी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सीपी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलम्ब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।
bhagalpur में डेंगू से स्थिति भयावह होती जा रही है। लगातार डेंगू के नए मामले सामने आ रहे हैं। सरकारी अस्पताल से लेकर निजी क्लिनिक में डेंगू मरीजों की भीड़ देखी जा रही है। जिले में अब तक 1000 से ज्यादा लोग डेंगू की चपेट में आ चुके हैं। बीते 24 घंटे में 28 नए डेंगू मरीजों की पुष्टि हुई है, जबकि 37 लोग स्वस्थ होकर घर वापस लौट गए हैं। मायागंज अस्पताल के फैब्रिकेटेड वार्ड में 100 से ज्यादा डेंगू मरीजों का इलाज चल रहा है।
ये सर पहले से बीच में थोड़ा संख्या कमी थी, बारिश के बाद फिर से संख्या बढ़ रहे हैं सर। हाँ, और संख्या तो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इसके कारण से पहले से 100 बेड का था, यहाँ पर बढ़ा के 120 किया गया है सर।
अभी
वही सर 1000 के करीब हो चुके हैं सर, स्वस्थ होके घर गए हैं 1000 स्वस्थ होके गए हैं सर।
1000 लोग स्वस्थ होके गए।
24 घंटे से 25 से 28 के बीच।
मामले देखिए लगातार घट रहे हैं, लेकिन आप ये भी देख रहे हैं कि बारिश फिर हुई है और काफ़ी बारिश हुई है। एक दिन में 100 मिलीमीटर से भी ज़्यादा कुछ प्रखंडों में बारिश हुई है। तो जैसे ही फिर मौसम उस तरह का, जब बारिश होती है, तापमान घटता है, तो फिर जो है मच्छरों के ब्रीडिंग के लिए एक प्रॉपर एनवायरनमेंट मिलता है। लेकिन फॉगिंग जो स्प्रे है वो नगर निगम के द्वारा एंटी लार्वा स्प्रे वगैरह वो सब किया जा रहा है। और 100 बेड का जो फैब्रिकेटेड अस्पताल जो बना था उसको हम लोगों ने एक महीना पहले ही चालू करा दिया था अपर मुख्य सचिव महोदय से बात करके, तो उसमें काफ़ी अच्छा मरीजों का इलाज चल रहा है। कई बार मेरा भी भ्रमण हुआ है और मामले घटने शुरू हो गए हैं और हम लोगों को ये लग रहा है कि आगे कुछ दिनों में जो है स्थिति धीरे धीरे सामान्य हो जाएगी।
छोटे उद्यमियों और व्यापारियों को बिचौलिया अब बरगला नहीं सकेंगे और सरकारी योजनाओं के लाभ के साथ साथ व्यवसायी अब सीधे सरकार को अपने उत्पादन की सप्लाई कर सकेंगे। इसको लेकर जेम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने का काम प्रारंभ हो गया है। भागलपुर जिले में पंजीकरण के कार्य को तेजी पहुंचाने को लेकर जेम पोर्टल के क्षेत्रीय निदेशक विनीत झा ने बताया कि जेम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने को लेकर प्रधानमंत्री द्वारा किए गए आह्वान का असर हो रहा है और काफी संख्या में छोटे उद्यमी अपना रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं। विनीत झा ने यह भी बताया कि इससे छोटे व्यापारियों को काफी लाभ मिलेगा और वो अपने प्रोडक्ट को सीधे सरकार को अपना उत्पादन पोर्टल के माध्यम से बेच सकेंगे।
जेम पर रजिस्ट्रेशन करने से एक फ़ायदा है कि आप डायरेक्ट सरकार के साथ अपना व्यापार कर सकते हैं। सरकारी संस्थाएं जो भी हैं अभी, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे वो राज्य सरकार हो, वो सभी प्रोक्योरमेंट जेम के माध्यम से कर रही है। छोटे से छोटे सामान को जेम से ख़रीदा जा रहा है, जैसे कि स्टेशनरी है, बड़ा बड़ा मशीन सब है, जितनी गाड़ियां हैं, सब कुछ जेम से ही प्रोक्योर होता है। और यहाँ पर अभी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को लेके हम लोग यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। जो उद्यमी हैं, जो ऐसे बुनकर हैं, जो अपना सिल्क का कारोबार कर रहे हैं, अभी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को लेके मुहिम चलाई जा रही है, इसमें कि हर ज़िला की कुछ खास प्रोडक्ट्स हैं, जैसे भागलपुर में आपकी silk sari, silk shawl, Katarni rice, mangoes item, इसी तरीके से हर ज़िला का मधुबनी का पेंटिंग, कटिहार का जूट बैग, ये सभी चीज़ों को इसके ऊपर रजिस्टर्ड करना है। हम लोगों को सारे उत्पाद को इसके ऊपर अपलोड करना है और जो भी सरकारी संस्थाएं हैं वो सारे प्रोडक्ट्स छोटे छोटे लघु उद्यमी से खरीदारी करेंगे इस चीज़।
वहीं छोटे उद्यमी भी जेम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने को लेकर काफी उत्साहित दिख रहे हैं।
है।
जैम पोर्टल जो आया है, इससे उद्यमी लोग डायरेक्ट अपना प्रोडक्ट सरकारी डिपार्टमेंट में बेच सकते हैं। इसमें हम लोग को बीच में किसी का सहारा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम अपने प्रोडक्ट को जैम पोर्टल पर लिस्टिंग करेंगे तो उसके बाद गवर्नमेंट अपना टेंडर निकालेगी, हम लोग उसके लिए एलिजिबल होंगे उनको देने के लिए।
तो क्या लगता है आसान हो गई है आप लोगों के लिए?
हाँ, हमारे लिए आसान इसलिए हो गया कि हमें अब बीच में किसी का सहारा नहीं लेना, हम डायरेक्ट जैम पे जाएंगे और जब टेंडर होगा तो पहली प्राथमिकता हम उद्यमियों को ही मिलेगी।
सरकार की अच्छी पहल कहेंगे।
सरकार की बहुत अच्छी पहल है भारत सरकार।
भागलपुर के सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के महाजन टोला के बड़ी दुर्गा स्थान के समीप इमामबाड़ा के पास विगत 4 दिन पूर्व बंटी खान के बंद घर में हथियार दिखाकर आलोक कुमार चौधरी एवं अन्य सहयोगियों के द्वारा लाखों रुपए की चोरी की घटना को अंजाम देने का मामला प्रकाश में आया है। इस मामले को लेकर जीनत प्रवीण ने बताया कि 5 अक्टूबर 2023 को देर रात 8 बजे के लगभग आलोक कुमार चौधरी, शुभम चौधरी, कौशल चौधरी के द्वारा हथियार के साथ हमारे बंद घर का ताला तोड़कर 50 लाख रुपए के जेवर, बर्तन, कपड़ा सहित अन्य सामान की चोरी कर ली गई। और इस मामले को लेकर हमारे भाई बंटी खान के द्वारा सुल्तानगंज थाना में लिखित आवेदन 6 अक्टूबर को देने पर कोई भी कार्रवाई पुलिस के द्वारा नहीं करने पर 9 अक्टूबर को सुल्तानगंज थाना में सूचना देने पर थानाध्यक्ष प्रियंजन के द्वारा 10 अक्टूबर को स्थानीय पुलिस पदाधिकारियों के द्वारा बंद घर की जांच पड़ताल की गई। इस घटना की जानकारी जदयू अनुसूचित जाति के जिला अध्यक्ष महेश दास को मालूम होने पर पीड़ित परिवार से मुलाकात करने के बाद Bhagalpur SSP, Bhagalpur DSP, Patna DGP से दूरभाष पर बातचीत की। साथ ही पीड़ित परिवार को उचित कानूनी कार्रवाई होने का भरोसा दिलाया। घटना के बाद से पीड़ित परिवार का रो रो कर बुरा हाल है। बिहार राज्य single window operator multipurpose assistant संघ के द्वारा अपनी मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन हड़ताल कर दिया गया है। राज्य के सभी जिलों में स्थापित DRCC, BSEFCL कार्यालय में नियोजित SWO और AM और MPA का संयुक्त संगठन है। इन लोगों की मांगे हैं कि हम लोगों को नियुक्ति दूर दूर जिलों में कर दी जाती है और उतना वेतन नहीं मिल पाता कि हम लोग अपने परिवार को ढंग से चला पाए। हम लोगों की मांग है कि हम लोगों को परमानेंट सर्विस सुनिश्चित किया जाए, वेतन में वृद्धि की जाए और जिस जिले के जो कर्मी हैं उन्हें उनके ही जिले में नियुक्ति दी जाए। वहीं प्रदर्शनकारी बिहार राज्य single window operator multipurpose assistant संघ के सभी कर्मियों ने एक साथ हड़ताल करते हुए कहा कि हमारे मांगे अगर पूरी नहीं हुई तो हम लोग अनवरत हड़ताल पर रहेंगे और कार्य बाधित रहेगी।